आज मैं करने जा रही हूँ एक छोटा सा चैलेंज कि विदाउट brushes के eyemakeup kaise kare. तो बहुत ही स्टूपिड सा चैलेंज है, बट करके देखते हैं कैसे होता है। तो सबसे पहले मैंने अपनी आई पे अच्छे से बेस लगाया, कंसीलर वाइट बेस। तो कंसीलर को भी मैं फिंगर की हेल्प से लगा रही हूँ और उसी से ब्लेंड कर लूँगी। तो अच्छे से मैंने लगा लिया है तो है। एंड नेक्स्ट मैं यहाँ पे डायरेक्टली कोई पाउडर वगैरह नहीं लगाऊंगी, डायरेक्ट अपना कलर पिक करूँगी। और मैंने यहाँ पे पीच कलर का एक शेड लिया है, इसको मैं अपनी क्रीज लाइन पे ब्लेंड करी फिंगर की हेल्प से, बिल्कुल ही हल्का हल्का सा मैंने इसे लगा करके ब्लेंड किया है। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एकदम अपनी फिंगर के एकदम आगे वाल को एकदम छोटा सा एकदम थोड़ा सा कलर लिया है ऑरेंज, और उसको मैं लगा रही हूँ हल्का सा एक अच्छे से उसको सिर्फ अप्लाई करा है मैंने यहाँ पे इस फिंगर से। एंड नेक्स्ट मैंने अपनी फिंगर चेंज करी एंड उससे मैं हल्के हल्के हाथों से इसे ब्लेंड कर रही हूँ। जिससे मैंने कलर पिक किया था उसे मैंने सिर्फ कलर अप्लाई किया एंड नेक्स्ट मैंने फिंगर चेंज करके उसे ब्लेंड करा। फिर से मैंने वही मेथड किया है, फिर से मैंने कलर को पिक किया एंड अनदर फिंगर से आपको इसे ब्लेंड करना। ये अच्छे से ब्लेंड भी हो जाएगा, आपका कलर भी अच्छा आ जाएगा। तो सेम प्रोसेसिंग आपने करनी है अच्छे से ताकि अच्छा से कलर आ जाए। तो यहाँ पे आप देख रहे हो धीरे धीरे ब्लेंडिंग भी हो गई एंड यहाँ पे हो फिर भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा सा आ गया है रिजल्ट। तो नेक्स्ट मैंने फिर से ब्राउन कलर लिया है, फिंगर के एकदम आगे वाल को एकदम ज़रा सा है, है ना। तो इस तरीके से मैंने अपने इसे लिया है फिंगर में और मैं अपनी आई पे एक लाइन ऐसी ड्रॉ करके इसको डेप्थ देने के लिए लगा रही हूँ। तो जिस फिंगर से आपने कलर को पिक किया उससे सिर्फ आपको अप्लाई करना है, ब्लेंड नहीं करना है। ब्लेंड हम अपनी फिंगर को चेंज करेंगे देंगे, जो सेकेंड फिंगर है उससे हम इसे ब्लेंड करेंगे। इससे हमारी ब्लेंडिंग भी हो जाएगी, कलर भी अच्छे से पिक हो जाएगा। तो यहाँ पे ब्लेंडिंग आप देख सकते हो, मैं फिंगर से कर रही हूँ बट फिर भी बेकार तो नहीं आई है, अच्छी आ रही है, स्मूथ आ रही है, काफ़ी अच्छे से आई है। तो सेम ये प्रोसेसिंग करनी है। मैंने हल्का सा आउटर कॉर्नर पे भी कलर लगाया फिंगर एंड उसके बाद में मैंने नेक्स्ट फिंगर चेंज करके उसको फिर से मैंने ब्लेंड कर लिया कुछ इस तरह से, जो कि आप देख सकते हो। सेम ये करना है, सिर्फ यहाँ पे तीन कलर मैंने अभी तक पिक करे हैं, एक पीच, एक ऑरेंज, एक ब्राउन कलर। इस तरीके से मैंने इसे हल्का सा ब्लेंड कर लिया, तो ये देख सकते हैं आप। नेक्स्ट मैंने हल्का सा अपनी जो सबसे <laughs> लास्ट वाली फिंगर होती है, चुंगली जिसे हम बोलते हैं, तो उसमें मैंने ब्लैक कलर लिया है। विदाउट ब्लैक कलर के तो अच्छे से हो भी नहीं पाता एंड आईलाइनर तो फिंगर से लगा नहीं सकते, तो इसलिए मैंने ब्लैक <laughs> कलर से यहाँ पे आईलाइनर ऐसी शेप देने की कोशिश करी है। उसको बिल्कुल ही धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता मैंने किया था वीडियो पे, थोड़ा सा फास्ट फिर भी दिख रहा है आपको क्योंकि मैंने हल्की सी स्पीड बढ़ा दी है। तो इसको भी अच्छे से लगाएंगे, हल्का हल्का ब्लेंड करते जाएंगे। इसका अच्छा सा शेड इसलिए नहीं आया क्योंकि मैंने अभी तक अपनी आईब्रोज़ नहीं सेट करी, आईब्रोज़ मैं फिंगर से सेट भी नहीं कर पाऊँगी, तो इसलिए मैंने आईब्रोज़ अभी सेट नहीं करी, इसलिए इसे ये खुल के इतना उभर के नहीं आ पा रहा। तो मैंने इसको अच्छे से किया एंड हल्का सा आउटर कॉर्नर पे भी मैंने इसे ब्लेंड कर दिया। नेक्स्ट मैंने थोड़ी सी और अपनी कारीगरी करने के लिए हल्का सा रेड मैरून ऐसा शेड लिया, उसको ब्लैक के ऊपर ही हल्का सा लगाया, उसके ऊपर ही उसको हल्का हल्का ब्लेंड कर दिया, इससे और अच्छा लुक आ गया। वही सेम प्रोसेसिंग कलर शेड्स मैंने वाटर लाइन में भी कर लिए। वाटर लाइन में मैंने अपनी आई में वाइट काजल लगाया, मस्कारा लगाया, अपने आईब्रोज़ को सेट कर लिया। ये सब मैंने ब्रश से किया है और ये देख सकते हो आप कुछ इस तरीके का रिज़ल्ट आया। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना एंड आप भी इस चैनल को मेरे सब्सक्राइब करना और इस चैलेंज को भी ट्राई करके देखना। Bye bye.